वाला है, क्या अनुमान है पहले वो देख लें। और सौमित हमारे साथ जुड़ चुके हैं पूरी डिटेल्स के साथ। सौमित बताइए, Bharti Airtel के नंबर्स कैसे रह सकते हैं?
अगर कंसोलिडेटेड बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो muted set of numbers expected है। रेवेन्यू और एबिटा में करीब two two and half percent की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है on a sequential basis. EBITDA margin largely flat होंगे around fifty one point four percent के आसपास, बट नेट प्रॉफिट में इक्यासी परसेंट का ग्रोथ होगा। बट एयरटेल के नंबर्स में इंडिया मोबाइल बिजनेस का आ, क्या परफॉर्मेंस रहा है वो ट्रैक करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो रेवेन्यू ग्रोथ जो होगी इंडिया मोबाइल बिजनेस की वो सिर्फ वन पॉइंट फाइव परसेंट की होगी, जो कि सबसे स्लोएस्ट रेवेन्यू ग्रोथ होगी पिछले दस क्वार्टर में। और ये इसलिए है क्योंकि कोई भी ब्रॉड बेस्ड टैरिफ हाइक नहीं लिया गया था Q four of F Y twenty three में। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आरपू का जो नंबर है वो एक सौ छियानवे के आसपास आने की एक्सपेक्टेशन है। पिछले क्वार्टर ये नंबर एक सौ तिरानवे का था। अब जो भी ये मार्जिनल ग्रोथ हमें आरपू में देखने मिल रहा है वो इस कारण है क्योंकि जो मिनिमम रिचार्ज प्लान्स थे वहाँ पे एक हाइक देखने को मिला था हमें, और ये जो मिनिमम रिचार्ज प्लान्स में हाइक था ये स्टैगर्ड बेसिस में लिया था कंपनी ने पैन इंडिया वाइज अगर आप देखेंगे तो, और इसी इसी कारण इसका पूरा बेनिफिट क्यू फोर में रियलाइज़ नहीं होगा, जबकि Q one of F Y twenty four में रियलाइज़ होगा। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो सब्सक्राइबर बेस में भी मार्जिनल ग्रोथ एक्सपेक्टेड है, बट आ, कुछ एनालिस्ट ऐसा भी कह रहे हैं कि सब्सक्राइबर बेस जो है वो डिक्लाइन भी कर सकता है एयरटेल का, तो ये नंबर ट्रैक करना इंपॉर्टेंट होगा। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो अदर बिजनेसेस जो है जो कि ब्रॉडबैंड और एंटरप्राइज है उसमें अच्छा खासा रेवेन्यू ट्रैक्शन एक्सपेक्टेड है, बट डी टी एच business की जो परफॉर्मेंस होगी वो सिक्वेंशियल बेसिस पे वीक आ सकती है, ऐसे एनालिस्ट का मानना है। अब अफ्रीका के नंबर्स कुछ दिन पहले ही कंपनी ने रिपोर्ट कर दिए गए थे और वो numbers pretty much in line थे स्ट्रीट एस्टिमेट्स के सामने। अब रिजल्ट्स के अलावा किन चीज़ों पर ध्यान रखनी होगी, सबसे पहले मैनेजमेंट कमेंट्री क्या आ रही है टैरिफ हाइक को लेके, ये जानना सबसे इंपॉर्टेंट होगा। उसके अलावा फाइव जी को लेके क्या इमर्जिंग ट्रेंड्स उन्हें देखने मिल रहे हैं, कैसा सब्सक्राइबर एडिशन का पेस रहा है, ये जानना भी इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे चल के क्या कैपिटल एक्सपेंडिचर के प्लान्स है और बाकी बिजनेसेस में कैसा रेवेन्यू ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है, इन चीज़ों पर ध्यान रखनी होगी Bharti Airtel के रिजल्ट्स पर।
तो नतीजे कमज़ोर रह सकते हैं। रेवेन्यू पिछले दस साल से सबसे स्लो ग्रोथ रेवेन्यू में देखने को मिल सकती है। आरपू को थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलेगा टैरिफ हाइक से, लेकिन ओवरऑल नंबर्स जो हैं वो वीक नज़र आ रहे हैं। सब्सक्राइबर बेस में भी इनके थोड़ी कमी यहाँ पर देखने को मिल सकती है, वहाँ पर भी स्लो ग्रोथ का ही अनुमान है। नतीजों के पहले करीब आधा परसेंट की वीकनेस इस वक्त Bharti Airtel में। आ, रवि, Bharti Airtel के नतीजे आने वाले हैं, उसके पहले आप नतीजों पे आप क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो कि वॉच आउट करेंगे? और आ, अभी सौम्य जैसा कि बता रहे थे कि नंबर्स थोड़े कमज़ोर साइड पर रह सकते हैं, तो मौजूदा लेवल पर Bharti Airtel में किसी को एंट्री करने की राय देंगे या फिर नतीजों को पहले देख लें, समझ लें, उसके बाद कुछ निर्णय लेंगे आप?
देखिए बिल्कुल यहाँ पर आपकी जो रिपोर्ट है वो एक्यूरेट है और ओवरऑल एक्सपेक्टेशन यहाँ पर जो है वो थोड़े से डाउन साइड की है। स्ट्रैटेजी मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। अगर आप थोड़ा सा डाउन साइड के रिस्क आप देख रहे हैं और आपके पास पोर्टफोलियो जिनके पास होल्डिंग है उनको एक बार यहाँ पर सात सौ सत्तर की पुट जो है वो छह रुपए के पास चल रही है, जिसे डेरिवेटिव काउंटर में बाय करके चला जा सकता है। और खास तौर से जो लोग स्ट्रैटेजिकली देख रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि आठ सौ दस के स्टॉप लॉस से एक बार यहाँ पर सेल की भी रणनीति बनती है जो मोमेंट्री यहाँ पर देखते हैं, और सात सौ सत्तर सात सौ अस्सी की तरफ ये लक्ष्य दिखा सकता है। तो थोड़ा सा डाउनफॉल यहाँ पर आने के चांसेस हैं, तो पोर्टफोलियो हेज करने का भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। और रही बात आपने जो पॉइंट्स की बात की है, तो डेफिनेटली यहाँ पर जियो के बाद जियो के आने से काफी हद तक कॉम्पिटिशन इंक्रीज हुआ है, सर्विसेज को लेकर के इश्यूज जो रहे हैं और खास तौर से मार्जिन पे भी इम्पैक्ट जो प्राइस टैरिफ बढ़ा है उसका भी एक इम्पैक्ट है। तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा यहाँ पर रिजल्ट के बाद प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है।